नमस्कार, आज मैं आपके सामने फिर से आ चुका हूं Keyboard Tips with Sumit में। देखिए, एक चीज हमारे भारत में बहुत मशहूर है, हम ज्ञान बांटने से पीछे नहीं हटते। कैसे? कोई आप सोचिए कि किसी ने आपको ये बोल दिया कि यार मेरे को सिर दर्द बहुत है, तो साथ वाला इमीडिएटली बोल देगा पैरासीटामोल ले लो, जुकाम बहुत है ये ले लो। क्या वो डॉक्टर हैं जो ये दवाई प्रिस्क्राइब कर रहे हैं? नहीं, वो टिप्स दे रहे हैं, वो टिप जो उन्हें ज्ञात हुई जब वो बीमार हुए थे। तो ये बात जानने योग्य है कि क्या टिप्स देना सही है। जो लोग कीबोर्ड सीखना चाहते हैं उनको कीबोर्ड के टिप्स विद Sumit में, Keyboard Tips with Sumit में मिल रहे हैं। तो इसका मकसद यही है कि हम आपको एक ज्ञान की एक अंश दे रहे हैं, एक बात बता रहे हैं, उस पर आप तभी फलीभूत होंगे, तभी आप उसका रिजल्ट निकाल पाएंगे जब आप उस पर अभ्यास करेंगे, जब आप मेहनत करेंगे, जब आप उसको प्रैक्टिकली कन्वर्ट करेंगे। क्योंकि there is very easy to instruct somebody, किसी को भी इंस्ट्रक्शन देना बहुत आसान है, पर उसका जो असर है, उसका जो, जो उसका फायदा होगा वो तभी होगा जब इंस्ट्रक्शन लेने वाला उस पर अमल करेगा। जैसे मैंने किसी को बोला पैरासीटामोल खा लीजिए, अगर वो उसको नहीं खाएगा तो उसको सिरदर्द ठीक नहीं होगी। वो किसी और से डॉक्टर से पूछेगा, जब वो डॉक्टर बोलेगा कि ये वाली दवाई खा लीजिए तो वो खाएगा। तो वही बात आ गई कि डॉक्टर बोलेगा तो खा लेंगे, कोई दूसरा भाई बोलेगा तो शायद शक भी करेंगे और हो सकता है उसकी बात पे यकीन करके खा भी लें। हम इंडियंस हैं, we are builders of followers, हम फॉलोअर्स रहे हैं। हमने पूरी दुनिया के ज्ञान को आत्मसात करके अपनी अर्थव्यवस्था को बनाया है। हमारी जो इकोनॉमी है मिक्स्ड इकोनॉमी है। हमारा जो लोकतंत्र है वो ये कहता है सभी को अपने में मिला के चलो। तो ये बातें तो होती रहेंगी। मैं बात करूंगा आज के टॉपिक की, Keyboard Tips with Sumit में। आज का जो टॉपिक है वो है स्केल्स। स्केल्स मतलब सारे गामा पाधानीसा। हम जनरली बचपन से ये सुनते आ रहे हैं कि सारे गामा पाधानीसा होता है, पर हमें किसी ने ये नहीं बताया कि ये क्या होता है। क्या ये बनानाज हैं, एप्पल्स हैं, सरगम है, अलंकार है? हाँ, कुछ लोगों ने ये बोला ये अलंकार होते हैं, पर एक्चुअल में ये एक काइंड ऑफ स्केल होता है। स्केल मतलब रेंज।
तो एक काइंड ऑफ रेंज होती है एक पर्टिकुलर की की, जो पर्टिकुलर की की रेंज होती है वो उसका नाम पड़ जाता है। तो रेंज दो तीन दो तरह की मेन मानी जाती है, major scales and minor scales. इसके बारे में आगे एलेबोरेट करके मैं बताऊंगा कि माइनर स्केल्स क्या होते हैं और वो कैसे बनते हैं, उसके टॉपिक्स आगे आने वाले आपको ट्यूटोरियल में मिलेंगे। पर आज का जो ट्यूटोरियल है Keyboardtipswithsumit में, आज का जो बात है वो बात है Major Scales। तो ये भी मैं दो पार्ट्स में करूंगा। क्यों? क्योंकि बारह कीज हैं भाई। बताई थी मैंने आपको लास्ट टॉपिक में कौन सी बारह कीज हैं। अगर आपने वो नहीं देखा है तो एक बार आप पीछे देख लीजिए उस टॉपिक को, आपको इस टॉपिक को समझने में और आसानी हो जाएगी। तो जो बारह कीज हैं, जैसे मैं एक बार फिर से बताऊंगा, C, C sharp, D, D sharp, E, F, G, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B and then again C. मैंने एफ के बाद एफ शार्प बोलना था, जी के बाद जी शार्प बोलना था, पीछे फबल हो गया, थोड़ा सा बात बताते बताते रह गया। मैं उस बात को एलेबोरेट करूंगा आने वाले टाइम में इसी टॉपिक में। तो मैं बात करूंगा हमारे सिक्स कीज जो है, सबसे पहले वाली सिक्स की कौन सी हुई, टिप पे लिख लीजिए, C, C sharp, D, D sharp, E और एफ। यहां तक आज मैं बात करूंगा, इस टॉपिक में बात करूंगा कि ये जो कीज है इनकी स्केल्स कैसे बनती हैं। तो डियर फ्रेंड्स, हाफ नोट और फुल नोट के बारे में मैंने आपको अपने पिछले टॉपिक में बताया था। अगर आपने वो फॉलो नहीं किया है तो एक बार उसको प्लीज फॉलो कर लीजिए, ताकि आपके मन में कोई डाउट ना रहे। क्योंकि ये टॉपिक जो है स्केल का, फॉर्मेशन का, ये tone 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 semitone, tone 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 semitone, means full note full note full note half note, full note full note full note half note, मतलब three full note then half note आता है, फिर three full note then half note आता है। अब आपको अगर हाफ नोट और फुल नोट का कंसेप्ट ही क्लियर नहीं होगा तो आप इस टॉपिक को नहीं समझ पाएंगे, मुश्किल होगा। तो आइए देखते हैं ये किस प्रकार से प्रैक्टिकली होता है। सबसे पहले हम बात करेंगे सी Major Scale की। तो जैसे मैंने आपको बताया था, थ्री फुल नोट्स होते हैं, फिर हाफ नोट, फिर थ्री फुल नोट्स होते हैं, फिर हाफ नोट। कैसे होंगे फुल नोट? छोड़ देंगे फुल नोट आ गया, छोड़ देंगे फुल नोट आ गया। ये जो तीन फुल नोट आए ये बन गए हमारे इंडियन सोर्स में। मैं आपको बताना चाहूंगा ताकि आपको आसानी से समझ भी आ सके। सारे गा, वेस्टर्न में सी डी ई, फिर हाफ नोट एफ आ गया, देन फिर एक छोड़ के फुल नोट, छोड़ के फुल नोट, ये नोट छोड़ा फुल नोट हाफ नोट। कैसे हुआ?
तीन नोट्स फुल लेने हैं, फिर हाफ नोट सेमीटोन लेना है, फिर थ्री नोट फुल लेना है, फिर हाफ नोट लेना है। ये जो है आपका सारे गामा पाधा नी सा स्केल बना देगा। अब सी के बाद हम सी शार्प पे आते हैं, धीरे धीरे आपको समझ आएगा, अगले स्केल में भी आपको समझ आएगा। सी शार्प का स्केल कैसे होगा, सी शार्प नोट से स्टार्ट हुआ इसलिए सी शार्प major scale बनाया। तो इसके बाद टोन लिया, बीच में छूट गया इसलिए टोन है। आपको अगर सेमीटोन और टोन लेने में प्रॉब्लम आ रही है आप पिछले वाला टॉपिक देख सकते हैं। फिर एक छोड़ दिया, टोन आ गया, सेमीटोन, फिर एक छोड़ के टोन, छोड़ के टोन, छोड़ के टोन, सेमीटोन। ये आपका इस तरह से बजेगा। इसको कैसे बजाना है, प्रैक्टिस कैसे करनी है, वो आने वाले टॉपिक्स में हम डिस्कस करेंगे। सी शार्प के बाद हम डी नोट पे आएंगे, एक छोड़ दिया टोन, छोड़ दिया टोन, ये हमारे तीन स्वर बन गए सारे का। जब गा आ जाता है इमीडिएट नेक्स्ट सेमीटोन लेते हैं, हाफ नोट लेते हैं, माँ, फिर टोन, एक छोड़ के, छोड़ के, छोड़ के, ये ये कैसे बना आया ना सारे गामा पाधा नी सा। तो डी नोट के बाद हम आएंगे डी शार्प नोट पे, इसे ई फ्लैट नोट भी कहते हैं कुछ लोग। तो कैसे स्टार्ट होगा, टोन, फिर एक छोड़ के फुल नोट, छोड़ के full note, semitone, full note, full note, full note, semitone. अब आपको यहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ, आपको ये समझ आ चुका होगा कि अगर हम एक स्वर छोड़ देते हैं तो फुल नोट होता है, और अगर साथ वाला स्वर ले लेते हैं तो सेमीटोन, हाफ नोट होता है। तो ये नोट आ गया टोन, सॉरी टोन मैं बार बार बोल रहा हूँ इसलिए कि टोन और हाफ नोट और फुल नोट एक ही बात है। हाफ नोट का मतलब सेमीटोन है और फुल नोट का मतलब टोन है। तो मैं full note, full note, full note, तीन स्वर आ गए, साथ ही सेमीटोन, हाफ नोट, फिर tone, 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 half note. अब डी शार्प के बाद हम ई नोट पे आएंगे, ई से बनेगा टोन, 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 या full note, full note, full note, half note, full note, full note, full note, half note. अब आप देखिए full note, full note, full note, इसके और इसके बीच में नोट आ गया, फुल नोट हो गई, इसके और इसके बीच में नोट आ गया, फुल नोट हो गया, फिर हाफ नोट दिया, इन दोनों के बीच में कुछ नहीं है, गा और मा के बीच में कुछ नहीं है, नी और नी और सा के बीच में कुछ नहीं है। तो कैसे आएगा, tone, full note, full note, full note, half note, full note, full note, full note, half note. ये आ गया आपका ई का स्केल। अब एफ के स्केल में भी same pattern, F note start किया, टोन फुल नोट पे आगे गए, फुल नोट पे आगे गए, हाफ नोट ऊपर चले गए, फिर फुल नोट, फुल नोट, देखिए इन दोनों के बीच में ये नोट है, फुल नोट, अब इन दोनों के बीच में कोई नहीं है, हाफ नोट। तो डियर फ्रेंड्स, ये थे हमारे major scale सी से लेके एफ तक। तो ये आपने देखा कि स्केल्स किस तरह से बने और मैंने आपको प्रैक्टिकली बजा के भी बताया। और अब आप इसको तभी सफल हो पाएंगे जब आप इसका खुद अभ्यास करेंगे, क्योंकि अभ्यास बिना गति नहीं, कहते हैं ना गुरु बिना गति नहीं, उसी तरह से अभ्यास बिना भी गति नहीं। भैया इंस्ट्रक्शन को फॉलो करिए, रियाज करिए, और अगर कोई कठिनाई आए तो कमेंट बॉक्स में जाके उसे कमेंट करिए, मैं ज़रूर आपकी कमेंट को देखूंगा और उस पर उसका आपको हल भी दूंगा। तो जुड़े रहिए गिटार कीबोर्ड विद Sumit में।
मेरे मुंह से गिटार विद Sumit निकलने वाला था, क्योंकि ट्यूटोरियल गिटार विद Sumit भी मेरे आ चुके हैं, तो बात करते करते निकल गया था। लेकिन अब मैं आपको बात कर रहा हूँ कीबोर्ड विद Sumit में। आप जुड़े रहिए और nirvana entertainers को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि अब आप उनको सब्सक्राइब करेंगे तभी आपको हमारे हर ट्यूटोरियल की नोटिफिकेशन आती रहेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।